Hi friends, I am Dhirendra. यदि आप महीने के 20 से 30 हजार रुपये घर बैठकर वर्क टू होम कमाना चाहते हैं तो आप भी एक ब्लॉग बनाइए, एक ब्लॉग वेबसाइट बनाइए और हमारे साथ जुड़िए। पैसे कैसे कमाते हैं इसका तरीका मैं आपको बताऊंगा। इंटरनेट के माध्यम से यदि आप पैसे कमाना चाहते हैं तो इंटरनेट पे सबसे भरोसेमंद अगर कोई साइट है तो वो है गूगल। गूगल से ज़्यादा भरोसेमंद और कोई इस समय सर्च इंजन नहीं है, ये आप भी जानते हैं। तो क्यों ना हम एक ऐसी साइट पर वर्क करें, ऐसी साइट पर ब्लॉग बनाएं जो भरोसेमंद हो, गूगल की हो और उससे एक अच्छी अर्निंग कर सके। तो अर्निंग करने के लिए गूगल के दो प्लेटफॉर्म हैं। फर्स्ट है यूट्यूब, आप जानते होंगे, यूट्यूब वीडियो बनाइए, यूट्यूब वीडियो बना के अपलोड करिए। और सेकंड है ब्लॉगर। ब्लॉगर गूगल का अपना है, तो ये दोनों साइटें गूगल की अपनी है, तो इसलिए हम चुनेंगे गूगल का platform blogger. Blog website बनाने से पहले आपको ये जानना होगा कि ब्लॉगिंग क्या है और वो कैसे अर्निंग कराता है। आपको इंटरनेट पे कुछ भी सर्चिंग करना होता है तो आप गूगल सर्च इंजन पर जाते हैं और जो कुछ आपको सर्च करना होता है वो आप गूगल सर्च इंजन पर टाइप करते हैं। उन शब्दों को पढ़कर आपका डाटा जो आपने शब्द लिखे हैं उनको कलेक्ट कर सभी वेबसाइटों पे तुरंत मिनट सेकंडों में सारी साइटों से वो डेटा कलेक्ट करके आपके सामने रख देता है जो कीवर्ड्स आपने लिखे होते हैं। गूगल ने सारा डेटा कलेक्ट करके आपके सामने सर्च इंजन पर रख दिया। आप उसकी कंटेंट पढ़ते हैं, उसकी हेडिंग पढ़ते हैं, वेबसाइट देखते हैं और देखते हैं कि उसमें से कौन सा आपके मतलब का कंटेंट है। फिर आप क्या करते हैं, जहां पर आपको लगता है कि इसमें ज्यादा अच्छा मटेरियल दिख रहा है, आप उसको ओपन करते हैं, उसको रीड करते हैं, उस पर अपना टाइम देते हैं और आपको अपने मतलब का डेटा मिल गया। जो आप इंफॉर्मेशन चाह रहे थे वो इंफॉर्मेशन आपको उस साइट से मिल जाती है। जिस साइट से आपको अपना पूरा इंफॉर्मेशन मिल गया, आप कहते हैं ये वेबसाइट बहुत अच्छी है। ऐसे ही होता है ना, ये वेबसाइट बहुत अच्छी है। अब क्या होगा, जब कभी आपको दोबारा कुछ सर्च करना होगा तो आप पहले उसी वेबसाइट को पसंद करेंगे जहां पे कि आपको पहले डिटेल में पूरी इंफॉर्मेशन मिल गई थी। आप उस साइट को ज्यादा प्रेफर करेंगे जो आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन दे रहा है। गूगल भी यही करता है।
जिसके ब्लॉग्स ज़्यादा अच्छे लिखे होते हैं उनको ऊपर रखता है, कम रेटिंग वाले हैं, कम रीडर्स आते हैं, उन पेजों को वो नीचे रखता है। इतनी सारी इंफॉर्मेशन, इतनी सारी वेबसाइटों पे ये इंफॉर्मेशन आती कहाँ से है? तो इतनी सारी जो वेबसाइट्स हैं उन पे जो इंफॉर्मेशन दी हुई है वो वेबसाइट, वो इंफॉर्मेशन कौन डालता है? ब्लॉगर डालता है। उसी को हम कहते हैं ब्लॉगर। और वो जो इंफॉर्मेशन लिख के पोस्ट करता है उसको हम कहते हैं ब्लॉग पोस्ट। तो जो आर्टिकल्स, जो इंफॉर्मेशन उसमें लिखी होती है उसको हम कहते हैं ब्लॉग्स। तो स्वाभाविक बात है, जिसका जितना ज्यादा अच्छा कंटेंट होगा, जितना डिटेल में कंटेंट होगा, वो ब्लॉग उतना ही अच्छा कहलाएगा। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे how to create a blog website. थोड़ा मैं डिटेल में चला गया था, लेकिन डिटेल में जाना जरूरी होता है, क्योंकि यदि आप किसी चीज को बिना सोचे समझे शुरू कर देंगे, ब्लॉग हम कह रहे हैं ब्लॉग बनाइए, ब्लॉग से अर्निंग शुरू करिए, आप भी चल दिए, उठा लिए कॉपी पेन, उठा लिया आपने अपना मोबाइल, डेस्कटॉप पे लग गए कि ब्लॉग बनाना सिखा रहे हैं, अर्निंग होती है, चलो हम शुरू कर देते हैं। नहीं दोस्तों, पहले पूरा डिटेल में समझिए, जानिए कैसे होता है, कैसे ब्लॉग बनता है, कहां कहां आपको परेशानी आएगी, क्या क्या आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं, वो सारा फुलफिल कर लीजिए, सब डाटा कलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ही तो आप आगे बढ़ेंगे। अब अर्निंग कैसे होती है? गूगल का ही अपना एक प्लेटफॉर्म है गूगल एडसेंस। आपने नाम सुना होगा, आपने देखा भी होगा उसका लोगो, गूगल एडसेंस। लेकिन गूगल एडसेंस किसी के कहने पर या किसी के दबाव में काम नहीं करता है। गूगल एडसेंस का काम है गूगल पर अपने एड्स देना। आपको अगर सपोज करिए आपकी कोई कंपनी है, आप अपनी कंपनी को प्रमोट करना चाहते हैं, आपने अपना एड गूगल एडसेंस को दे दिया कि मेरे एड को आप आगे दिखाइए, ठीक है, और इसके लिए हम आपको इतना रुपए पे करेंगे। गूगल एडसेंस उस एड को आपको दिखाएगा और वो जो पैसा उसने अर्निंग किया है उसमें से कुछ पैसा आपको देगा। तो गूगल एडसेंस आपको डायरेक्ट नहीं देता, गूगल एडसेंस ये पैसा गूगल को देता है वेबसाइटों के लिए कि आपकी जो वेबसाइट्स हैं जो टॉप पे चल रही हैं उन पे हमारे ये एड्स दिखाइए।
और ये एड्स दिखाइए और बदले में उनको कुछ पैसा दीजिए। तो जब आपकी वेबसाइट्स, आपके ब्लॉग्स ट्रेंड करने लगेंगे गूगल पे, लोगों द्वारा सर्च होने लगेंगे, रीडर्स द्वारा पढ़े जाने लगेंगे, गूगल तुरंत आपको एक मैसेज भेजता है कि आप गूगल एडसेंस के लिए अप्रूवल ले सकते हैं या अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपको एक गूगल एडसेंस का एक छोटा सा लॉगिन फॉर्म होता है, उसको आप भरते हैं, लॉगिन करते हैं और आपकी साइट पर एडसेंस के ऐड आने होते हैं। और जैसे ही ऐड आना शुरू होते हैं आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है। जितने ज्यादा रीडर्स, जितना ज्यादा उन्होंने टाइम स्पेंड, उतनी ज्यादा आपकी अर्निंग। पर दोस्तों, इस ब्लॉगिंग की फील्ड में पेशेंस बहुत जरूरी है। आप चाहते हैं कि मैं आज ब्लॉग बनाऊं, कल पोस्ट कर दूं, परसों पोस्ट कर दूं, 10 दिन में मैं 20 पोस्ट कर दूं और मेरी अर्निंग शुरू हो जाए, तो नहीं दोस्तों। जो यूट्यूबर्स और जो और ब्लॉगों पर दिखाते हैं कि 50,000 रुपये कमाइए, 75,000 रुपये महीना कमाइए, कल से कमाइए, 3 मिनट में वेबसाइट बनाइए, 5 मिनट में अर्निंग शुरू करिए, ये सब भ्रामक है, ये सब गलत है। हाँ, ब्लॉग्स आप लिखना शुरू करते हैं, ब्लॉग वेबसाइट बना ली है, आपकी अर्निंग होगी, 100% होगी। और मैं फिर कह रहा हूं, 20,000, 25,000, 30,000 रुपए तक महीने तक आप कमा सकते हैं बड़ी आसानी से। लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, आपको अच्छे अच्छे आर्टिकल्स लिखने होंगे, अपने आर्टिकल्स की क्वालिटी, अपनी पिक्स डालनी होंगी, उन आर्टिकल से रिलेटेड आपको पिक्स भी डालनी होंगी, पिक्स अच्छी क्वालिटी की हो। जब कोई रीडर्स आपकी वेबसाइट पर जाए और वो पेज ओपन करे तो उसको लगे कि हाँ, मैं किसी प्रोफेशनल ब्लॉग पे आया हूं, लगना चाहिए उसको कि एक अच्छी वेबसाइट है। तो उसको डेकोरेट करना आपका काम है। थोड़ा मेहनत करना होगा, थोड़ा टाइम देना होगा, है ना। जब आपने ये टाइम उस पर दे दिया, आपने ब्लॉग को बढ़िया सुंदर तरीके से सजा दिया, अच्छे अच्छे उसमें आर्टिकल्स आपने डाल दी, पोस्ट कर दिए, फिर धीरे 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 रीडर्स आना शुरू हो जाएंगे, ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा। और एक बार आपकी गूगल साइट पर, आपके अपने यूआरएल पर ट्रैफिक आने लगा, फिर उसको कोई नहीं रोकता। फिर बहुत तरीके हैं दोस्तों, हम आपको बताएंगे कैसे ट्रैफिक को लेके आना है। आज अगर आपकी वेबसाइट पर 50-100 लोग आते हैं, मैं आपको तरीके बताऊंगा, सिस्टम बताऊंगा, आपकी साइट पे हजारों लाखों रीडर्स आएंगे।
तो दोस्तों बहुत हो गया, अब हम बात कर रहे थे ब्लॉग बनाने के लिए। तो दोस्तों ब्लॉग बनाने के लिए आपको कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स है। सबसे फर्स्ट, एक आपको मेल आईडी चाहिए। यदि आपके पास मेल आईडी है तो ठीक है, और यदि नहीं है तो कैसे बनाते हैं अभी हम आपको सिखाएंगे। सेकंड, आपको चाहिए है एक टाइटल। टाइटल कहाँ से चूज करेंगे आप? मैंने आपको एक पहला वीडियो डाला था निश का, और मैंने कहा था इस निश वाली वीडियो को पूरे डिटेल में समझिए, पढ़िए, सोचिए और वहां से अपना एक टॉपिक या एक निश तय करिए कि आपको अपना ब्लॉग किस टॉपिक पर लिखना है उस निश से। तो प्लीज जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे को देख रहे हैं वो प्लीज मेरा निश वाला वीडियो जरूर देखें, उसको डिटेल में समझें और वहां से एक निश चूज करिए। उस निश को चूज करने से आपको अपना टाइटल मिल जाएगा। टाइटल जब आप लिख लेंगे कि मेरे ब्लॉग का ये टाइटल होगा, आपके आर्टिकल्स उसी से रिलेटेड होंगे। तो आपको चाहिए मेल आईडी, आपको चाहिए टाइटल, आपको चाहिए एड्रेस, आपको चाहिए डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन जिस टॉपिक पर, जिस पर आप अपना कंटेंट लिखना चाहते हैं वो कंटेंट किससे रिलेटेड होगा, हेल्थ से होगा, वेट लॉस से होगा, फिटनेस से होगा, स्पोर्ट्स से होगा, इंटरटेनमेंट से होगा। आपका कंटेंट किससे रिलेटेड होगा वो दो चार लाइनें शॉर्ट में सुंदर सी कि पढ़ने में लगे मजा आ जाए, ऐसा डिस्क्रिप्शन आपको लिख के रखना है। एक आपको लोगो चाहिए, ये सारी चीजें चाहिए तो आप अपनी एक वेबसाइट बना लेंगे। दोस्तों ये सारी चीजें यहीं मिलेंगी, फ्री में मिलेंगी। अब हम चलेंगे अपने डेस्कटॉप पर, जहां पर कि मैं डिटेल में इसके बारे में बताता हूं। और दोस्तों हमेशा की तरह यदि आप फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को देख रहे हैं, आप नए नए मेरे से जुड़े हैं, तो प्लीज मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे कि मेरा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और दोस्तों मेरे वीडियो को डिटेल में देखिएगा। कहीं पर भी आप वेबसाइट बनाने में, ब्लॉग बनाने में शुरू से लेकर एंड तक कहीं भी आप फंसेंगे नहीं। शर्त एक है कि आप मेरे वीडियोस को पूरा देखें, कहीं पर भी स्किप ना करें। तो दोस्तों अब हम चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर।
ब्लॉग वेबसाइट बनाने के लिए हमको कुछ रिक्वायरमेंट्स होगी। वो क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होगी ये अभी हम आपको एक नोटपैड पर लिख कर दिखाते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगी एक मेल आईडी, मेल आईडी के बाद आपको एक टाइटल चूज करना होगा जो कि आपको निश्चय मिल जाएगा। इसके बाद आपको चाहिए होगा एक एड्रेस। एड्रेस भी आपके टाइटल से रिलेटेड ही होगा। और एक चाहिए होगा आपको डिस्क्रिप्शन, जिसको कि हम कहते हैं टैग्स। उस डिस्क्रिप्शन में आपको क्या लिखना है, जो भी आप टाइटल अपना बना रहे हैं, जो आपका एड्रेस है, जो आपकी वेबसाइट है बनेगी, वो वेबसाइट किससे रिलेटेड होगी, उस वेबसाइट पर आप किस टाइप के आर्टिकल्स पोस्ट करेंगे, किस चीज़ से वो रिलेटेड होंगे, ये सब डिस्क्रिप्शन में आता है। और ये सब चीज़ें आपको छोटा सा 4 लाइन में उसमें आपको लिख के ये रखना होगा। तो अब इसमें जो टाइटल है देसी रैपर दुनिया, मैं इस पे बना रहा हूँ। ये आपको अपना निश से चूज करना होगा। जो आपने मेरा पहला वीडियो देखा है निश वाला, वहाँ से आप देख लीजिए आप किस निश पर काम करना चाहते हैं, कौन सा टाइटल आप रखना चाहते हैं, वहाँ से रख लीजिएगा। एड्रेस भी आपके टाइटल से रिलेटेड ही होगा, लेकिन एड्रेस जब आप वहाँ पे एंटर करेंगे हो सकता है सेम टू सेम आपको ना मिले। हम ट्राई करेंगे और बेस्ट से बेस्ट एड्रेस हम अपना जो है इनेबल करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार मैं भी आपके साथ एक मेल आईडी बना रहा हूँ, एक ब्लॉग वेबसाइट बना रहा हूँ, और जैसे जैसे हम बना रहे हैं वैसे वैसे आप भी बनाते चलिएगा। और हम खोलते हैं गूगल। अब आ गए हैं, हम अपना गूगल खोल लिया है दोस्तों। सबसे पहले हम खोलेंगे जीमेल। जीमेल खोलते हैं और यहाँ पर हम जाते हैं क्रिएट पे, और सबसे पहले आपको अपना नेम एंटर करना होगा। जैसे कि मेरा नाम धीरेन्द्र है, मैं अपना नाम एंटर कर रहा हूँ। उसके बाद आता है आपका लास्ट नेम, आप लास्ट नेम एंट्री कर दीजिएगा। उसके बाद वो कहता है यूज़र नेम। अब दोस्तों मैंने अभी चुना है अपना देसी रैपर। देखते हैं मिलता है कि नहीं मिलता है। ये कह रहा है that user name is taken by another. इसमें हम थोड़ा सा चेंजेस करते हैं और हम लेते हैं देसी इंडियन रैपर्स। देखते हैं मिलता है कि नहीं मिलता है। मिल गया दोस्तों, तो हमारा ये साइट हो गई। इसके लिए हम रखते हैं पासवर्ड, कंफर्म करते हैं पासवर्ड को।
नेक्स्ट करते हैं। मोबाइल नंबर आपको मांग रहा है, आप देना चाहें दे दीजिए, ऑप्शनल है। डेट ऑफ बर्थ आप अपनी इसमें फिल कर दीजिए। 18 ईयर्स एबव आपको होना चाहिए मेल आईडी बनाने के लिए। जेंडर भर दीजिएगा, नेक्स्ट करिएगा, I agree, और दोस्तों आपकी मेल आईडी रेडी हो गई। ये आपकी मेल आईडी बन गई है desiindianrappers@gmail.com। क्योंकि मेरा टाइटल है देसी इंडियन रैपर्स, तो मैंने अपना वही मेल आईडी बना लिया है। तो दोस्तों अभी हम लॉगिन हो गए हैं। अब हम फिर जाते हैं गूगल पर और ओपन करते हैं ब्लॉगर्स। ब्लॉग स्पॉट कर दीजिए, ये आ गया blogger.com, इसको ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये दिखा रहा है क्रिएट your blog. आप ब्लॉग बनाना चाहते हैं, क्रिएट your blog पे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्रिएट your blog पे करने के बाद वो आपसे पूछता है किस अकाउंट से आप बनाना चाहते हैं। मैं अपना उसी मेल आईडी से बनाना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, choose a name for your blog आ गया ना। सबसे पहले इसमें आता है टाइटल। हमने कहा था टाइटल आप लिख के रखिए, जैसे कि मैंने रखा हुआ है टाइटल देसी रैपर्स, टाइप कर दीजिएगा। लेकिन चूंकि मैंने मेल आईडी में इंडियन भी ऐड किया हुआ है तो मेरा टाइटल हो गया देसी इंडियन रैपर्स। ये मैंने टाइटल चूज कर लिया। ये मुझे अपने टेम्पलेट पर दिखाई देगा। जो मैं पेज बनाऊंगा ये उस पेज पर शो करेगा कि आपका पेज, आपका ब्लॉग देसी इंडियन रैपर्स पे है। इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्लिक करेंगे। अब ये मांग रहा है एड्रेस। एड्रेस ये आपका होता है URL। जो आप ब्लॉग बनाएंगे, जो आप ब्लॉग वेबसाइट बनाएंगे, उसका URL जो होगा वो आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, www तो आपका रहता ही है। अब आपको यहाँ पर देखना है एड्रेस आपको क्या मिलता है। मैं भर रहा हूँ देसी इंडियन रैपर्स, देखते हैं मिलता है या नहीं मिलता है।
Desi Indian rappers .blogspot.com। और ये क्या कह रहा है, डिस्प्ले नेम, हाँ हो गया है, डिस्प्ले नेम दे दिया। मेरा नाम है धीरेन्द्र कुमार, मैं टाइप कर लेता हूँ। इसके बाद आप फिनिश पे आ गए, यहाँ से हम फिनिश पे क्लिक कर देते हैं। फिनिश पे क्लिक कर दिया और अब आपका पेज जनरेट हो गया। दोस्तों ये देखिएगा, ये आ गया आपका ब्लॉगर पेज और देखिए आपका टाइटल आ गया देसी इंडियन रैपर्स। ठीक है दोस्तों, ये क्या लिखा हुआ है इसको कुछ नहीं, ये post setting, earning, pages, layout, theme, setting, reading list और नीचे व्यूज your blog. ये देखिए दोस्तों, ये मेरा ब्लॉग वेब पेज बन गया है और ये जो टेम्पलेट हमको मिला है इस पे आपका नाम आ गया है देसी इंडियन रैपर्स। आप देख रहे हैं ये टेम्पलेट अच्छा नहीं लग रहा होगा आपको। और इस पेज में क्या क्या है देख लीजिएगा। ये आपका URL हो गया desi Indian rappers blogspot.com, इसको आपको याद रखना होगा। ठीक है, ये आगे HTTPS लोकेबल है डिजाइन और desi Indian rappers .blogspot.com, ये आपका URL बन गया। अब दोस्तों इसके बाद वापस जाते हैं, ये पोस्ट होता है, आप जो भी पेज पोस्ट करेंगे वो वहाँ जाएंगे। ये स्टेट्स, यहाँ पे आपको सब कुछ मालूम पड़ता है कि आपके ब्लॉग की पोजीशन क्या है, लेटेस्ट पोस्ट कौन सी डाली है, पोस्ट में क्या क्या है, पेजेस कितने आपने पोस्ट करे हैं, कितने लोगों ने देखा है, कितने रीडर्स ने उसको पढ़ा है, कितने फॉलोअर्स हैं, वो सब आपको डिटेल में यहाँ मिलेगा। जो कमेंट्स करेगा वो सेक्शन आपका कमेंट्स में आएगा। अर्निंग में जो आप गूगल एडसेंस की हम बात करते हैं कि गूगल एडसेंस आपको यहाँ से क्रिएट होगा, लेकिन उसके लिए अभी आपको वेट करना होगा। जब आप यहाँ तक पहुँच जाएंगे तो हम आपको बताएंगे कि गूगल एडसेंस को कैसे क्रिएट करते हैं। फिर आ गया लेआउट। ये लेआउट आपके जो ब्लॉग पेज है उसमें कहाँ पे आपके पेजेस आते हैं, कहाँ फोटो आती है, कहाँ पे आपके टॉपिक्स आते हैं, कहाँ फॉलो करने का आता है, कहाँ एड्स आते हैं, ये सब आपको थीम्स में मिलता है। लेकिन अब हम ये थीम्स चेंज करेंगे दोस्तों। ये आपको एक नया टेम्पलेट यूज़ करना होगा। वो टेम्पलेट कहाँ से मिलेगा वो भी आपको हम बताएंगे। आपका नया टेम्पलेट होगा। इसके बाद आती है सेटिंग। सेटिंग्स भी आपको देखिए टाइटल में आपका नाम आ गया, देसी इंडियन रैपर। डिस्क्रिप्शन आपको लिखना होगा, फेविकॉन ये सब बताएंगे, प्राइवेसी आपको बताएंगे, publishing, blog address, custom domain, HTTPS, permissions, post, comments, email, formatting. Formatting के बाद आता है मेटा टैग्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, एरर्स, क्रवल्स, मैनेज ब्लॉग, ये सब चीज़ें आपको क्या होती है, इनकी क्या सेटिंग होती है, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको हम सारा बताएंगे। तो सबसे पहले हमको जो फोकस करना होगा वो फोकस करना होगा इस टेम्पलेट को चेंज करने के लिए। जब तक हम ये टेम्पलेट चेंज नहीं करेंगे हम अपने ब्लॉग वेबसाइट को कस्टमाइज नहीं कर पाएंगे, उसको एक सुंदर लुक नहीं दे पाएंगे। तो अब हम ये सब बंद करके कर देते हैं साइन आउट। यहाँ से हम इसको साइन आउट कर देते हैं। और अब दोस्तों सीख गए होंगे कि how to create a blogger web page. Blogger पे अपने वेब पेज कैसे बनाते हैं ये आपने अच्छी तरह समझ लिया होगा और उम्मीद करते हैं कि आपने यहाँ तक अपना ब्लॉग वेबसाइट बना ली होगी। तो अब मेरा नेक्स्ट वीडियो आप देखना ना भूलें, उसमें हम बताएंगे कि न्यू टेम्पलेट कैसे डाउनलोड करते हैं और उसको कैसे कस्टमाइज़ करते हैं। दोस्तों मेरा नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, how to create and customize a pro template. इसी उम्मीद के साथ दोस्तों हम आपसे विदा लेते हैं और नेक्स्ट वीडियो पे आपसे मुलाकात करते हैं। Thank you.